तो अब केरल की बात करते हैं, जहां पर दो महिलाओं की हत्या का मामला सामने आया है और इस हत्याकांड में बलि देने की बात का सनसनीखेज खुलासा हुआ है। दरअसल पुलिस कमिश्नर ने एनडीटीवी से यहाँ पर कहा है, कोच्चि के पुलिस कमिश्नर ने, कि ये जो मामला है इसमें बलि देने की बात सामने आई है और जो आरोपी दंपत्ति है उन्होंने उन महिलाओं का मांस भी खाया है। दरअसल रोहित, ये काले जादू से जुड़ी बात इसमें सामने आ रही है।
Hello guys, my name is SRpay and welcome back to another case study with me. मैं तुम लोगों को एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ अभी। तुम लोगों के सपोर्ट एंड यूपीआई डोनेशन से मैंने पाँच हज़ार रुपये जमा करे एंड अपने पाँच हज़ार और मिलाकर I finally bought this light and also this is kind of a sneak peek on how I how I record and how I sound proof my videos. सच में मैं अपना सारा पैसा गियर में ही लगा रहा हूँ ताकि मैं आप लोगों के लिए अच्छे वेल रिसर्च्ड वीडियोस बना सकूँ। So on that note I just want thank everyone जिन्होंने मुझे लास्ट वीक पे यूपीआई पे डोनेट करा था। It's not necessary but it really helps me out a lot as most of my videos are demonetized. I have said this thing before also but I will say it again. तुम हो तो हम हैं। Seriously I owe all of my success to you guys. Well with that sap tray out of the way let's continue. Kerala में पुलिस एक खोई हुई लेडी को ढूंढ रही थी। वो काफ़ी दिनों से गायब थी एंड उनकी फैमिली काफ़ी चिंता में भी थी। पुलिस को इन लेडी को ढूंढने के चांसेस बहुत कम लग रहे थे but they had their suspects. पर इन लेडी को ढूंढते ढूंढते पुलिस को उनकी सोच से कहीं ज़्यादा भयानक केस मिला। So let's learn a little more about today's case revolving around Kerala's Manav Balidan. 26 सितंबर 2022, एलंथूर, केरला। 52 इयर्स की पद्मा केरला के एलंथूर गांव में रहती थी एंड वो यहाँ लॉटरी बेचकर एंड और जॉब्स करके अपना गुजारा करती थी। पद्मा जी के फ्रेंड्स की स्टेटमेंट से ये क्लियर है कि वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल, साधारण एंड हेल्पफुल लेडी थी। लोअर मिडिल क्लास फैमिली से थी वो एंड उनका जो डेली शेड्यूल था वो भी ऑलमोस्ट सेम ही रहता था हर एक दिन। सुबह को उठो और काम पे जाओ, कभी अगर लेट हो गए तो होटल में खाना खाओ, फिर काम पे जाओ एंड फिर रात में थक के वापस घर आ जाओ। पद्मा जी के मैरिज के बारे में आर्टिकल्स में कुछ डिटेल नहीं है, पर उनकी एक बेटी थी। उनकी बेटी यूपी में एक स्कूल टीचर थी, तो दूर होने की वजह से वो रोज उनसे फोन पे बात करती थी। एंड एक स्कूल टीचर होने की वजह से वो अपनी मॉम से ज़्यादा मिल नहीं पाती थी, बस फेस्टिवल्स में या फिर स्कूल वेकेशंस में। अगर पद्मा जी को देखा जाए तो सब कुछ नॉर्मल ही चल रहा था उनकी लाइफ में। हाँ, वो और उनकी बेटी they both were working hard to meet the ends and पैसे की थोड़ी कमी थी, पर पद्मा जी की किसी से कोई दुश्मनी नहीं थी। इनफैक्ट वो जिनसे भी मिलती थी वो उनसे काफ़ी अच्छे से एंड थॉटफुली बात करती थी। सो इट वाज वियर्ड जब अचानक 26 सितंबर को पद्मा जी गायब हो गई। तीन दिन बीते एंड किसी ने कुछ भी रिपोर्ट नहीं करी थी, बट एज आई सेड वो अपनी बेटी से रेगुलरली फोन पे बात करती थी। सो ऑन 29 सितंबर पद्मा जी की बेटी ने केरला की लोकल पुलिस को कॉल लगाया एंड मिसिंग पर्सन की रिपोर्ट लिखाई, पर पुलिस ने बस एक कान से सुना और दूसरे कान से इस बात को बाहर निकाल दिया और कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं करी। कुछ एक्शन न लेने की वजह से पद्मा जी की डॉटर परेशानी में एलंथूर के लिए निकल गई। उसे लगा कुछ हो ना गया हो मेरी माँ के साथ, एंड उसने गांव पहुंचते ही अपनी माँ को ढूंढना शुरू कर दिया। नेबर्स ने कहा कि उन्होंने लास्ट टाइम पद्मा जी को काम पे जाते हुए देखा था, पर ये चीज़ वो नॉर्मल अपने रूटीन में ही कर रही थी, तो कुछ आउट ऑफ ऑर्डिनरी नहीं लगा उन्हें। तो बहुत ढूंढने के बाद एंड कुछ क्लू ना मिलने के बाद पद्मा जी की बेटी दोबारा से लोकल पुलिस स्टेशन गई एंड उन्होंने वहां अपने मॉम की मिसिंग होने की रिपोर्ट लिखाई। This time police took action and वो पद्मा जी को ढूंढने लगे। First thing that police checked was Padma ji's call record. Everything was normal at first glance, पर जो आखिरी कॉल पद्मा जी ने करी थी वो था शफी राशिद को। शफी एक रेस्टोरेंट चलाता था जिसकी पद्मा जी एक डेली कस्टमर थी। उनकी पहले बातें होती थी शफी से, पर फ्रेंड्स के अकॉर्डिंग उनके बीच में ज़्यादा कुछ नहीं था। सो इट वाज वियर्ड कि उनकी लास्ट कॉल एक रेस्टोरेंट वाले को। तो पुलिस गई शफी के रेस्टोरेंट एंड उन्होंने उसे पुलिस स्टेशन चलने के लिए कहा। मेन थिंग here was कि पुलिस शफी को अरेस्ट करने नहीं आई थी, पर जब पुलिसमैन रेस्टोरेंट को अप्रोच कर रहे थे तो शफी ने बिना कुछ जाने वहां से भागने की कोशिश करी, जिसकी वजह से पुलिस को यह शक हो गया कि दाल में कुछ तो काला है। Police they were asking him questions but he was not budging. वो बस एक वर्ड बोल के आंसर करा था या फिर कहीं केसेस में तो कुछ बोल ही नहीं रहा था। तो पुलिस भी सीरियस हो गई एंड कड़ी इंटेरोगेशन के बाद शफी ने यह एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ वो पद्मा जी को जानता है। But he also took one more name and that name was Rosily. जब पुलिस पद्मा जी के बारे में इन्वेस्टिगेट कर रही थी तो रोजली का नाम बाहर आया। उनकी कोई मिसिंग रिपोर्ट नहीं थी, पर वो तीन महीने पहले सिक्स्थ जून से मिसिंग थी। पुलिस रोजली के घर भी गई पर वहाँ कोई नहीं था एंड नेबर्स को ये लगा कि रोजली ने जगह छोड़ दी है एंड वो किसी और स्टेट में काम ढूंढने चले गई है। But the weird thing was कि रोजली भी पद्मा जी जैसे ही लॉटरी टिकट्स बेचती थी एंड वो भी रेगुलर बेसिस पे शफी के रेस्टोरेंट में खाना खाने जाती थी। पुलिस न्यू दिस थिंग कि कोई तो बात है जो शफी पूरी तरह से नहीं बता रहा है। So they interrogated him for two days, जिसके बाद शफी ने पूरी कहानी बताई। एलंथूर गांव में जहां पद्मा जी, रोजली एंड शफी रहते थे, वहां एक बहुत फेमस डॉक्टर कपल रहते थे, भगवल सिंह एंड लैला सिंह। ये दोनों ही अपने एरिया और सोशल मीडिया में काफ़ी फेमस थे एंड कहीं लोग उनसे मिलने आते थे। भगवल सिंह का Instagram और फेसबुक पेज भी था जो वो ही मैनेज करते थे। एंड यहाँ भगवल सिंह को फेसबुक पर एक मैसेज आया श्रीदेवी नाम की लेडी से। श्रीदेवी ने भगवल सिंह से फेसबुक पर बात करी तो उन्हें पता चला कि भगवल सिंह एंड उनकी बीवी लैला काफ़ी परेशान है। उनका समाज में नाम तो था, पर कोविड के बाद से उनका बिजनेस को ज़्यादा चल नहीं रहा था एंड इसी चीज़ की वजह से उनके पास पैसे की कमी थी। तो इस फेसबुक यूज़र श्रीदेवी ने भगवल सिंह एक डॉक्टर को कहा कि मैं आपको एक तरीका बता सकती हूँ, पर इसके लिए पहले हमें मिलना पड़ेगा। So they both decided to meet up and मिलने पर पता चला कि श्रीदेवी कोई लड़की नहीं बल्कि खुद शफ़ी रशीद ही था। शफ़ी ने भगवल जी को दिलासा दिया कि वो भगवल जैसे कई लोगों को खुशी पहले दिला चुका है पर ये हैप्पीनेस पाने के लिए, ये तरक्की पाने के लिए, पैसे पाने के लिए उन्हें जो भी शफी कहे वो ही करना होगा, which was black magic. And you won't believe this thing, Bhagwal Singh and Laila Singh दोनों पढ़े लिखे एमबीबीएस डॉक्टर्स शफी की बातों में आ गए। शफी ने दोनों डॉक्टर्स को कहा कि वो काला जादू करता है एंड इन दोनों के ऊपर किसी ने काला साया डाला है एंड ये टोटका इतना खतरनाक है कि इसको उतारने के लिए भगवल सिंह और लैला सिंह को एक औरत की बलि चढ़ानी होगी एंड उसके मांस को खाना होगा। And both of these doctors agreed to this thing. Now the point was कि भगवल सिंह किसकी बलि चढ़ाता, वो ऐसे किसी आदमी को जानता भी नहीं था और अगर जानता भी तो वो एक औरत को नहीं मार सकता था। Both of them they were scared of police but they were not scared of the idea. तो शफी ने भगवल सिंह और लैला सिंह से पैसे लेते हुए कहा कि वो सारी चीज़ों का बंदोबस्त कर देगा। सो ऑन सिक्स जून शफी रोजलिन को लेकर भगवल और लैला सिंह के घर आया। शफी ने रोजलिन या फिर रोजली से कहा कि वो उसे 10 लाख रुपए देगा एक एडल्ट वीडियो में काम करने के लिए। एंड 10 लाख रुपए एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली के लिए इज नो स्मॉल अमाउंट। तो रोजलिन ने इस वीडियो में काम करने के लिए हाँ बोल दिया। घर पहुंचते ही लैला ने रोजलिन के हाथ बेड पर टाइट कर दिए थे, पर रोजलिन को लगा कि ये भी फिल्मिंग का ही एक पार्ट है। लैला सिंह ने उसकी आंखों पर पट्टी बांधी एंड उसके मुंह में एक कपड़ा ठूस दिया। But then suddenly Rosalin heard Shafi chant something. Shafi अपने तंत्र मंत्र पढ़ रहा था और फिर चाकू से भगवल सिंह ने पहले तो रोजलिन का गला काटा और फिर उसने रोजलिन के प्राइवेट पार्ट्स पर भी चोट पहुंचाई। इसके बाद इन तीनों ने रोजलिन के बॉडी पार्ट्स काट कर अपने बैकयार्ड में दफना दिए एंड एक एक मांस का टुकड़ा लेकर खुद भी खा दिया। भगवान और लैला सिंह को लगा कि अब ये सब कुछ करने के बाद उनकी सारी परेशानियां गायब हो जाएंगी। I mean that's why they did the ritual. हाँ, उन्होंने एक बहुत बड़ा गलत काम करा है, पर एटलीस्ट इसके बाद उनके पास पैसे आने शुरू हो जाएंगे। पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। उनके सेविंग्स में से एक बहुत बड़ा पार्ट तो शफी ने इस रिचुअल के लिए ले लिया था एंड अब पूरे पैसे न होने की वजह से वो कर्ज ले रहे थे। तो इस साल सितंबर की शुरुआत में भगवल सिंह ने दोबारा से शफी को कॉल करा और कहा कि कुछ भी चेंज नहीं हुआ। तो शफी ने भगवल सिंह से कहा कि एक बलि देने से उनके ऊपर का साया नहीं मिटने वाला, इस कपल को एक और बलि चलानी पड़ेगी, एक और औरत की। And this is where Padma ji comes in. Shafi ने सेम तरीके से पद्मा जी से भी अपने रेस्टोरेंट में बात करी। उन्होंने पद्मा जी से भी कहा कि वो उन्हें एडल्ट फिल्म में काम करने के लिए पैसे देगा और सेम रोजलिन की तरह वो उन्हें अपनी सफारी में बैठाकर सिंग्स के घर ले गया एंड सिंग्स ने फिर सेम तरीके से पद्मा जी को मारकर उनके टुकड़े खाए और बाकी बचे हुए टुकड़ों को अपने बैकयार्ड में दबा दिया। शफी ने अपनी स्टोरी बताना तो बंद कर दिया था, but police they could not believe this thing. क्या सच में एजुकेटेड फेमस कपल ऐसा कर सकता है? So after hearing everything they arrested Bhagwal and Laila Singh immediate. And इन दोनों ने बिना किसी ज़बरदस्ती के ये एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ, उन्होंने ही रोजलिन और पद्मा जी को मारा था। पुलिस ने जब शफी का बैकग्राउंड चेक करा तो उन्हें पता चला कि इस पे पहले एक 75 ईयर ओल्ड लेडी पर रेप करने के भी चार्जेस थे एंड शफी पहले से ही ऐसे लोगों को ढूंढता था जो या तो बहुत मुश्किल से गुजर रहे हैं या फिर बहुत लोनली अकेले रहते हैं। Some reports also say this thing कि शफी मेंटली अनस्टेबल था क्योंकि उसने ये सारी चीज़ें पहले भी करी थी। एंड ये सारी चीज़ों से मेरा कहने का मतलब है कि ऐसे पार्ट्स में काटना और फिर उन्हें खाना, पर अभी कोई सॉलिड प्रूफ नहीं है, फिर सॉलिड एविडेंस नहीं है, so I am just gonna leave that thing there. Police एक लेडी को ढूंढते ढूंढते दो मर्डर पे आ गिरी। एंड क्या पता अगर पद्मा जी की बेटी ये रिपोर्ट ना लिखा तो शायद रोजलिन की इन्वेस्टिगेशन भी कभी ना होती।
The police commissioner holding a press conference. Let's take a listen.
ഇയാൾ താമസിക്കാത്ത ഡിസ്ട്രിക്റ്റ് ഇല്ല, ഇയാൾ കറങ്ങാത്ത സ്ഥലമില്ല. അങ്ങനെയുള്ള ഒരു പേഴ്സണാലിറ്റിയാണ്. കല്യാണമായി കുട്ടികളുണ്ട്. പക്ഷേ ഇയാൾക്കൊരു ഒരു പെർവേർട്ടാണ്. അത് നമുക്ക് മനസ്സിലായി പിന്നീട് ഇൻവെസ്റ്റിഗേഷനിൽ. അപ്പോൾ he actually designed the conspiracy. He trapped A two and A three into believing that sacrifice is needed for their financial wellbeing.
And इसी के साथ ये केस यहीं पर समाप्त होता है। Before you go I would just like to request you all कि अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं then you can do that thing by donating to me on UPI. Again मैं ज़्यादातर केसेस अपने यूपीआई से लेता हूँ एंड ये वाला केस भी मुझे यूपीआई पे ही बताया था एक ने। So yeah if you can then please donate any amount. It really helps me out a lot. And yeah, subscribe to me before I hit a million. Take care of yourself, love yourself. Please keep your loved ones very close to you. And I will see you very, very soon. Bye bye.